Hello everyone, our YouTube channel is U V S classes. आज हम पढ़ने वाले हैं class 8th science chapter number 1। हमने पार्ट 1 में इसके डिफाइंस करे थे, पार्ट सेकंड में भी हमने इसके बचे हुए डिफाइंस करे थे एंड पार्ट थर्ड में हम इसके question answer and back exercise करेंगे। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप पहले वो वीडियो देख लीजिए, डिस्क्रिप्शन में आपको दोनों लिंक मिल जाएगी। आइए हम आज स्टार्ट करते हैं हमारा filling the blanks. First filling the blanks है the same kind of plant grown and cultivated on a large scale at a place is called dash. इसका मीन्स क्या होता है? सेम प्लांट, सेम काइंड के प्लांट यदि हम एक जगह उगाते हैं बहुत बड़े पैमाने पर ज्यादा मात्रा में, तो उसे हम क्या बोलते हैं? क्रॉप। क्रॉप मीन्स क्या होता है? फसल। नेक्स्ट है हमारा the second step before growing crops is dash of the soil. जब हमें फसल उगाना रहती है तो हम सबसे पहले क्या करते हैं? तो सॉइल को प्रिपेयर करते हैं। तो इसमें क्या आएगा? Preparation of soil. Third, damaged seeds would dash on top of water. जो खराब बीज रहते हैं वो पानी पर क्या करते हैं? पानी के ऊपर तैरते हैं, फ्लोट करते हैं। ठीक है। फोर्थ वाला, for growing a crop sufficient sunlight and water and nutrients from the soil are essential. जब हमें फसल उगाना रहती है तो उसमें क्या-क्या चीज जरूरत रहती है, किस किस चीज की? तो सनलाइट तो चाहिए ही रहता है उसमें, पानी, न्यूट्रिएंट्स, सॉइल को ये सारी चीज की आवश्यकता रहती है। आगे बढ़ते हैं हम match the following. Match the following में क्या लिखा हुआ है? सबसे पहले खरीफ क्रॉप्स। तो खरीफ क्रॉप्स कौन सी होती है? पैडी और मेज। पैडी मीन्स धान, मेज मीन्स मक्का। रबी क्रॉप्स, रबी क्रॉप्स कौन कौन सी होती है? वीट, ग्राम, पी, गेहूं, चना, मटर। केमिकल फर्टिलाइजर, केमिकल फर्टिलाइजर्स कौन कौन से होते हैं? Urea and super phosphate. Fourth है हमारा ऑर्गेनिक मैन्योर। केमिकल फर्टिलाइजर जो रहते हैं वो इनऑर्गेनिक रहते हैं और ये क्या रहते हैं? ऑर्गेनिक मैन्योर रहता है। तो इसमें क्या आता है? Animal excreta, cow dung, urine and plant waste. आगे बढ़ते हैं, इसमें हमें दो एग्जाम्पल देना है। तो दो एग्जाम्पल पहले तो खरीफ क्रॉप के देना, तो कौन कौन से होते हैं? पैडी और मेज, धान और मक्का।
सेकेंड आती है बात रबी क्रॉप्स की। तो रबी क्रॉप्स के क्या होते हैं एग्जाम्पल? व्हीट और ग्राम, गेहूं और चना। आगे बढ़ते हैं। इसमें हमें क्रॉप प्रोडक्शन, जो फसल होती है उसको क्या क्या प्रोसेस होती है उसकी लाइन वाइज प्रोसेस हमें जमाना है, उन्होंने हमें आगे पीछे करके दे रखा है। सबसे पहले हमने क्या लिखा है? प्रिपरेशन ऑफ सॉइल, सॉइल को प्रिपेयर करना। फिर प्लगिंग द फील्ड, फील्ड में मतलब खेतों में, खेतों को जोतना, मतलब उसमें जोतने कैसा होता है कि उसमें हम एक लाइन बनाते हैं जिसमें हम उसमें सीड डालते हैं, बोते हैं। फिर उसके बाद में सोविंग, सोविंग क्या होता है कि हम उसमें बीज डालते हैं, उसमें बीज को रोपते हैं। फिर होता है मैन्योर, मैन्योरिंग, मैन्योर डालना और फर्टिलाइजर डालना। तो मैन्योरिंग क्या होता है, उसमें फर्टिलाइजर डालना, उसमें मैन्योर डालना जिससे कि वो कीड़ों से बच सके। फिर होता है इरिगेशन। इरिगेशन क्या होता है, सिंचाई करना। सिंचाई करना मीन्स पानी डालना, थोड़े थोड़े टाइम में उनको रेगुलर इंटरवल्स में उनको पानी देना, उसको हम क्या बोलते हैं, इरिगेशन। अब हमारी सॉइल जो सॉइल भी हो गया, फिर प्लग प्लगिंग भी हो गया, फिर सोविंग भी हो गया, फिर मैन्योर भी हो गया, इरिगेशन भी हो गया, सारी प्रोसेस हो गई। अब हमारी फसल क्या हो गई, तैयार हो गई। तो अब हमें उसे क्या करना है, जब फसल तैयार हो जाती है हम क्या करते हैं, फिर उसको काटते हैं, उसको हार्वेस्ट करना, फिर हार्वेस्टिंग आता है। देन काट ली, फिर अब उसके बाद में क्या करेंगे हम, उसको sending crop to sugar factory, हम उसको कहाँ पे भेज देंगे, फैक्ट्रियों में। ये हमारी पूरी फसल का पूरा क्रॉप प्रोडक्शन का फ्लो चार्ट हो गया। आगे बढ़ते हैं। अब हमें difference between manure and fertiliser, हमें फर्टिलाइजर और मैन्योर में डिफरेंस बताना है। सबसे पहले हमने क्या बताया, जो फर्टाइल होता है वो क्या होता है, इनऑर्गेनिक होता है, और जो मैन्योर होता है वो क्या होता है, ऑर्गेनिक सब्सटेंस होता है। सेकेंड है हमारा ये, इसमें जो फर्टिलाइजर रहता है उसमें केमिकल सब्सटेंस ऑब्टेन रहते हैं, बाकी इसमें नेचुरल सब्सटेंस ऑब्टेन रहते हैं, जैसे cattle dung, human waste, plant residue. तो ये क्या होते हैं कि जैसे इसमें गोबर या फिर जो ह्यूमन का वेस्ट रहता है, जो एनिमल का वेस्ट रहता है, ये जो प्लांट का वेस्ट रहता है, ये सारी चीजें इसमें मैन्योर में रहती है। ये जो फर्टिलाइजर रहता है ये फैक्ट्रियों में तैयार होता है, फैक्ट्रीज में, और ये जो रहता है ये फील्ड में ही, मतलब खेतों में ही रहता है, खेतों में ही तैयार होता है। ये A fertilizer does not provide any humus to the soil. Soil को ह्यूमस प्रोवाइड नहीं करता है। और मैन्योर सॉइल को a lot of humus of to the soil, मतलब सॉइल को बहुत ज्यादा मात्रा में ह्यूमस देता है। ह्यूमस होता क्या है? सॉइल की जो पहली वाली जो परत रहती है उसे हम क्या बोलते हैं? ह्यूमस बोलते हैं। फिफ्थ है हमारा nutrients like nitrogen, phosphorus and potassium are found in large quantity. Fertilizer में ये सारी चीज क्या होती है? लार्ज क्वांटिटी में होती है, बल्कि जबकि मैन्योर में नहीं होती है, मैन्योर में बहुत कम पाई जाती है या मान सकते हैं पाई ही नहीं जाती है। फिर excessive use it has made the soil less fertile. इसके ज़्यादा यूज करने से, फर्टिलाइजर का यदि हम ज़्यादा यूज करते हैं तो हमारी सॉइल क्या रहती है? फर्टाइल कम होती जाती है, मतलब वो एक बंजर टाइप बनती जाती है। और जबकि मैन्योर का कितना भी कर लो, हमारी यूज कर लो, हमारी सॉइल को कोई भी नुकसान नहीं होगा। फर्टिलाइजर का ज़्यादा यूज करने से वाटर पोल्यूशन हो जाता है। बाकी यदि हम मैन्योर का कितना भी यूज कर ले उससे वाटर पोल्यूशन नहीं होता है। आई होप समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं हम। व्हाट इज इरिगेशन? इरिगेशन क्या होता है? दो मेथड्स बताना हमें इरिगेशन की। Describe two methods of irrigation with conserve water. सबसे पहले तो हम ये देख लेते हैं इरिगेशन होता क्या है। इरिगेशन मीन्स होता है सिंचाई। सिंचाई मीन्स पानी डालना, टाइम टाइम पर फसलों को पानी देना, ये होता है हमारा इरिगेशन। और इरिगेशन होता किससे है, मतलब पानी कहाँ से आता है? या तो वो बरसात से, मतलब जो रेन होती है उससे, या नदी से, तालाब से, झील से, इन सारी चीजों से आता है। तो अब हमें इस, ये देख लेते हैं हम क्या लिखा हुआ है। Irrigation is the process by which water is supplied to crops at different intervals. The time and frequency of irrigation varies according to different seasons, crops and soil types. There are various sources of irrigation such as wells, canals, rivers, dams, ponds and lakes. जैसा कि मैंने बताया था कि इरिगेशन टाइम टाइम पर फसलों को पानी देना होता है। ये नदी से, तालाब से, झील से, इन सबसे हम पानी लेके इरिगेशन होता है। और एक मेनली चीज जो होती है इसकी कि हम कितने इंटरवल में करते हैं इसका, तो ये किसके ऊपर डिपेंड करता है? सीजन के ऊपर, कि मौसम कैसा है उस हिसाब से होता है, फसल किस चीज की है उस पे होता है, सॉइल किस टाइप की है उस पर भी डिपेंड रहता है। अब हम इसके दो मेथड्स बताएंगे, तो एक तो होता है स्प्रिंकल सिस्टम और एक होता है ड्रिप सिस्टम। ये दोनों ही मॉडर्न सिस्टम है। हमने जैसा कि हमने चैप्टर में समझा था कि मॉडर्न जो सिस्टम होते हैं उसमें पानी का यूज होता तो है पर पानी वेस्ट नहीं होता। पहले के जो होते थे उसमें पानी बहुत ज्यादा वेस्ट होता था, पर जो ये मॉडर्न सिस्टम है इसमें पानी बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होता है। जैसे स्प्रिंकल सिस्टम, स्प्रिंकल सिस्टम में क्या होता है कि एक <clears throat> जो हमारा खेत रहता है उसमें पाइप बिछा देते हैं और उसमें जगह जगह पर ऐसी मतलब जगह छुटी रहती है जिससे कि वो पानी निकलता है, और जैसे हम जिसको बोलते हैं शॉवर टाइप, मतलब फुहारे टाइप पानी निकलता है और जिससे खेत में क्या होती है, सिंचाई होती रहती है। और जो ड्रिप इरिगेशन रहता है उसमें भी यही होता है कि उसमें जगह जगह पर छूटा तो रहते हैं पानी छोड़ते तो है, पर वो उसमें बूंद बूंद पानी निकलता रहता है और जिससे सिंचाई होती रहती है। हमने हाँ, चैप्टर में पढ़ा था, इनके डायग्राम भी है, यदि आपको ज़्यादा समझ में नहीं आया तो आप उसमें भी देख सकते हैं। यदि वो आपने वीडियो देखी तो आपको ये बात अच्छे से समझ में आ गई होगी। थोड़ा सा हम इसके हिसाब से पढ़ लेते हैं कि स्प्रिंकल सिस्टम और ड्रिप सिस्टम होता क्या है। This system is more useful to uneven land having favor water supply. In this method, water is supplied using pipes to one or more central locations within the field. When water is allowed to flow under high pressure with the help of a pump, it gets sprinkled on the crops. फिर ड्रिप सिस्टम में क्या होता है, in this system water is delivered at or near the roots of plant drop by drop. This is the most efficient method of irrigation as there is no wastage of water at all. This method is important in areas where water ability is poor. जहाँ पर पानी कम होता है वहां पर ड्रिप इरिगेशन बहुत अच्छा रहता है क्योंकि इसमें पानी का वेस्ट नहीं होता है। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। थैंक्स।